नमस्कार दोस्तों, ट्रिकी गुरु amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी के परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हमें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के विगत परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों का अवलोकन करना अत्यंत आवश्यक है। इसलिए आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ गुलाम वंश, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत गुलाम वंश के अंतर्गत कुतुबुद्दीन ऐबक, महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी, इल्तुतमिश और बलबन के कुछ ऐसे प्रश्न जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा में तो पूछे ही गए हैं, साथ ही साथ विभिन्न राज्य लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में भी पूछे जा चुके हैं। इसलिए इन प्रश्नों का अवलोकन अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश में परीक्षाओं में प्रश्न को रिपीट करने की परिपाटी रहती है। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न, पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म हुआ था। आप विकल्प जल्दी से पढ़ लें तो इसमें हमारा सही जवाब है, आंसर हो गया आपका यहाँ पे ए, यानी 570 ईस्वी। याद रखिएगा 570 ईस्वी है, ये ईसा पूर्व नहीं है। अगला प्रश्न है, हिंद यानी कि भारत की जनता के संदर्भ में, भारत की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किया गया था किसके द्वारा? तो याद रखिए, मैं बता, ये भी बताता चल रहा हूं कि लोग किस विकल्प में कंफ्यूज होते हैं। तो आपको कभी भी यूनानियों को टिक नहीं करना है, यानी कि हिंदू शब्द यूनानियों के द्वारा नहीं दिया गया है, ये दिया गया है अरबों के द्वारा। तो याद करने के लिए ट्रिक ये है कि आप ये सोच लीजिए कि हिंदू जो है वो अरबों में है या अरबों के हैं, लाखों के नहीं है, अरबों के हैं, करोड़ों नहीं, अरबों के हैं, हिंदू अरबों के हैं। तो आपको याद रह जाएगा, जो ही हिंदू शब्द आएगा तो आप याद रखिएगा अरबों द्वारा। और कभी कभी इस प्रश्न में आप देखेंगे कि ये जो निशान दिख रहा है इसका कोई मतलब नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं हम, इसका आंसर देख लीजिए, डी है। अगला प्रश्न का उत्तर दीजिए, मक्का कहाँ है? तो मक्का कहाँ है विकल्प आप देख लीजिए, सीरिया, ईरान, इराक, सऊदी अरब। तो यहाँ पर ये जो लाइन लकीर दिख रहा है छोटा सा, इस लकीर का मतलब आप आंसर के रूप में मत लीजिएगा, ये एक सिर्फ छोटा सा बग है, एरर है। तो यहाँ पे मक्का, तो जैसे अभी हमने याद किया था हिंदू अरबों के है, उसी तरह से मक्का का मतलब आप मक्के का दाना याद रख लीजिए। मक्के का जो दाना होता है, मक्के का दाना भी बहुत पौष्टिक होता है, इसलिए वो भी अरबों का है, यानी कि लाखों का नहीं बल्कि अरबों का है। तो इसलिए आप याद कर सकते हैं इसको भी कोड से कि मक्का है सऊदी अरब में। आंसर देख लीजिए, आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ था? तो आप सभी को पता है 712 ईस्वी, आपने रटा भी होगा। तो यहाँ पर विकल्प जो है वो 711 की तरफ इशारा करता है, यानी कि 712 का समझिए या 712 मोहम्मद बिन कासिम का आक्रमण हुआ था जो कि अरब से आया था। इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन गजनबी, गजनी राजवंश का संस्थापक था? तो गजनी नाम देखते ही आप महमूद गजनवी को टिक मत कर दीजिएगा। मैं ये भी बताता चल रहा हूँ कि आप गलती से किसको टिक कर सकते हैं। महमूद गजनवी से पहले आया था, सबसे पहला शासक अलप्तगीन था, उसके बाद सुबुक्तगीन था, उसके बाद महमूद गजनवी आता है। यानी कि गजनी वंश का संस्थापक कौन हुआ? तो अलप्तगीन हुआ। विकल्प ए हमारा सही जवाब हो जाएगा। आंसर भी मैं साथ में देते चल रहा हूँ ताकि कोई भी आपको कंफ्यूजन ना हो सके। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं उत्तर सहित। महमूद बिन कासिम द्वारा सिंध विजय कब किया गया? तो वही प्रश्न घुमा फिरा के फिर से रिपीट हो गया। तो महमूद, मोहम्मद बिन कासिम, इतिहास में एक मोहम्मद बिन तुगलक भी है और ये है मोहम्मद बिन कासिम। तो ये सात सौ बारह ईस्वी बहुत चर्चित डेट है, आप याद रखिएगा। आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न देखिए, मोहम्मद बिन कासिम क्या था? तुर्क था, मंगोल था, अरब था, तुर्क अफगान था। तो मोहम्मद बिन कासिम क्या था? तो अरब था। पहला अरबी, अरबी आक्रमण था, तो अरब याद रखिएगा। या ये भी, इसको भी सोच लीजिए क्या करना है। बिन जो है, बिन जो सांप को बुलाने के लिए बजाया जाता है, वो बिन भी क्या है? अरबों का है, लाखों का नहीं है। तो क्या क्या चीज़ आपने अरबों से जोड़ लिया? बीन को जोड़ लिया अरबों से, और हिंदू शब्द भी अरबों का, और एक क्या था? तो मक्का, मक्का भी अरब में है, तो अरबों का वो भी आप जोड़ लीजिएगा। भारत पर सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन थे? तो इसका जवाब है सी, अरब, अरबों के थे, यानी कि सात सौ बारह ईस्वी मोहम्मद बिन कासिम की तरफ इशारा है, ये भी आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो फिर से प्रश्न घुमा फिरा के पूछा जा रहा है, पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था मोहम्मद बिन कासिम। कहाँ का था? तो अरब का था, और यही ऐसा पहला शासक था जिसने जजिया कर की शुरुआत की थी। सबसे पहले जजिया कर इसी ने वसूला था। आंसर हो गया सी। अगला प्रश्न है, विकल्प आप जल्दी जल्दी देखते रहिएगा। अल बरूनी भारत में आया था, तो आपको पता होगा अल बरूनी किसके साथ भारत आया था? तो अल बरूनी गजनवी के साथ भारत आया था। और गजनवी लगभग कब से कब तक आक्रमण है उसका? तो लगभग एक हज़ार एक से एक हज़ार पच्चीस हम लोग जानते हैं। तो एक हज़ार कुछ ही है, यानी कि तो एक हज़ार कुछ है तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? एक हज़ार कुछ है तो इसको हम लोग ग्यारह, ग्यारहवीं शताब्दी बोलेंगे। जैसे दो हज़ार बीस चल रहा है ये, तो दो हज़ार के बाद है तो हम लोग इसको इक्कीसवीं शताब्दी बोलते हैं। उसी तरह से एक हज़ार कुछ में आया था, इसलिए हम कह सकते हैं ग्यारहवीं शताब्दी में आया था। हमारा आंसर हो जाएगा सी। आप आंसर देखते चलिए, स्क्रीनशॉट लेते चलिए। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि इसका पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूं, या आप चाहें तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर ट्रिकी गुरु amit gupta डालकर सर्च कर लीजिएगा, उस पर मैं सबका ये जितने भी पीडीएफ है डालता रहता हूँ। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? तो पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान वाला प्रश्न आया तो आप दारा शिकोह को मत टिक कर दीजिएगा, क्योंकि ये भी कुछ ऐसा ही था। उपनिषदों का संग्रह किया था लेकिन पुराणों का नहीं किया था इसने। सिर्र अकबर संबंधित है दारा शिकोह से, तो यहाँ पर आपको टिक करना है सी को, अलबरूनी को, जो कि महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। अगला प्रश्न, महमूद गजनवी का दरबारी इतिहासकार कौन था? तो दरबारी इतिहासकार जब प्रश्न पूछेगा तो आपका आंसर हो जाएगा बी, उतबी। उतबी सही जवाब है। आप प्रश्न जो याद नहीं उसे याद भी करते चलिए। शाहनामा का लेखक कौन था? तो शाहनामा का लेखक था फिरदौसी। आंसर हो गया बी। अगला प्रश्न है, अलबरूनी भारत आया था, फिर वही प्रश्न है, रिपीट हो गया, ग्यारहवीं शताब्दी में, एक हजार कुछ में आया था इसलिए ग्यारहवीं शताब्दी में। आंसर हो गया सी। मोहम्मद गोरी को सबसे पहले किसने पराजित किया? तो आप गलती से पृथ्वीराज चौहान को टिक मत करिएगा, क्योंकि पृथ्वीराज चौहान से तो बहुत बाद में लड़ाई हुई थी। ग्यारह सौ इक्यानवे और ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान से लड़ाई हुई थी। तराइन का प्रथम युद्ध और तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था और भागती हुई सेना पर पीछे से हमला नहीं किया था, इसलिए मोहम्मद गोरी सकुशल अपने देश लौट गया। लेकिन ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में पुनः मोहम्मद गोरी ने जब दोबारा हमला किया तो पृथ्वीराज चौहान पराजित हुए। तो ये तो बहुत बात की बात है। इससे पहले ही किसने, तो भीम द्वितीय ने मोहम्मद गोरी को पराजित किया था ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। तो सबसे पहला वाला जब आएगा तो आपको टिक करना है भीम द्वितीय को, न कि पृथ्वीराज चौहान को। अगला प्रश्न है, महमूद गजनी के साथ भारत आने वाला मुस्लिम विद्वान कौन था? तो फिर वही प्रश्न, अल्बरूनी, विकल्प बी हमारा सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह सौ बानवे में उत्तर भारत को जीता? तो आपने जो ही देखा ग्यारह सौ बानवे, तो आपको डेट याद आ जाना चाहिए कि ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध और ग्यारह सौ बानवे में हुआ था तराइन का द्वितीय युद्ध। किसके किसके बीच में हुआ था? तो मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें मोहम्मद गोरी विजित हुआ, यानी जीत गया। यानी हमारा आंसर हो जाएगा सी। इसका पूरा नाम है शिहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी। स्क्रीन शॉट ले सकते हैं आप, इसलिए मैं आंसर के पास रोक दे रहा हूँ।
निम्नलिखित में से किसने महमूद गजनवी गजनी के हमले के बाद सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण कराया? सोमनाथ का पुनर्निर्माण कराने वाला कौन था? तो मूलराज नहीं था, भीमराज प्रथम नहीं था। ये दोनों नाम मिलते जुलते हैं तो आप इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। तो याद रखिए भीमराज प्रथम नहीं था बल्कि भीमदेव था, कह सकते हैं भीमदेव प्रथम या कह सकते हैं मूलराज प्रथम। आंसर हो गया बी। अगला प्रश्न है, नालंदा बिहार को किसने विध्वंस किया था? यानी नालंदा बिहार को किसने नष्ट कर दिया था, वृक्ष को किसने जला दिया था? तो वो था, इसमें कौन सा विकल्प आप देखते रहिए, विकल्प हो जाएगा ए बख्तियार खिलजी। और बख्तियार खिलजी किसका सेनापति था आपको पता होना चाहिए। अब आगे देखिए, बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो फिर वही से फिर वही आंसर हो जाता है बख्तियार खिलजी, क्योंकि इसी ने नालंदा बिहार को भी नष्ट किया था। बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? फिर वही प्रश्न घुमा फिरा के पूछ रहा है तो आंसर हो जाएगा सी बख्तियार खिलजी। किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बार बार पूछा जाने वाला, लक्ष्मी की आकृति किसके सिक्कों पर? तो मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर, याद रखिएगा गजनवी के सिक्कों पर नहीं, अकबर के सिक्कों पर नहीं, मोहम्मद गोरी के सिक्कों पर लक्ष्मी की आकृति हमें देखने को मिलती है। आंसर हो जाएगा ये। ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने किसे हराया? तो देखिए ग्यारह सौ चौरानवे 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 में चौ से चंदावर के युद्ध में चौ से चंद को, यानी कि जयचंद को। आसान है याद करना। ग्यारह सौ चौरानवे के युद्ध में चंदावर के युद्ध में जयचंद को, यानी विकल्प हो जाएगा बी। भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया? प्रथम अक्ता किसे प्रदान किया मोहम्मद गोरी ने? तो गोरी का गुलाम कौन था? तो गोरी का गुलाम था इल्तुतमिश, यानी विकल्प हो जाएगा सी शमसुद्दीन इल्तुतमिश। आंसर हो जाएगा सी शमसुद्दीन इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को प्रदान किया और इक्ता वाली व्यवस्था भी प्रारंभ शुरुआत किया था इल्तुतमिश ने ही। युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, मुस्लिम शक्ति की स्थापना तराइन के प्रथम युद्ध में तो मोहम्मद गोरी पराजित होकर भाग गया था, लेकिन तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया, इसलिए बी को हम टिक करेंगे। हमारा आंसर हो जाएगा बी, तराइन का द्वितीय युद्ध।
अगला प्रश्न है, मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल एवं बिहार को पर विजय प्राप्त किया? तो बख्तियार खिलजी ही है, क्योंकि इसी ने, आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि इसी ने नालंदा बिहार को नष्ट भी किया था और ये मोहम्मद गोरी का सेनापति था। अगला प्रश्न है, मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया? तो अभी मैंने बताया था मोहम्मद गोरी ने जयचंद को चौरानवे में चंदावर के युद्ध में, यानी आंसर हो जाएगा हमारा सी। अगला प्रश्न है, दिल्ली का वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपना साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? यानी कि इससे पहले दिल्ली लोग नहीं रहते थे, लाहौर में रहते थे। यानी दिल्ली को साम्राज्य की राजधानी किया, स्थापित किया और नियमित सिक्के जारी किया। यानी कोई भी राजा बनता था, सुल्तान बनता था, तो सबसे पहला काम वो अपने नाम का सिक्का जारी करता था, खुतबा पढ़वाता था। तो वो पहला शासक था स्वतंत्र रूप से इल्तुतमिश। आंसर हो जाएगा बी, जिसे गुलामों का गुलाम भी कहा जाता था। गोरी का गुलाम था अलाउ कुतुबुद्दीन ऐबक, और कुतुबुद्दीन का, कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था इल्तुतमिश, यानी गुलामों का गुलाम। आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई? आप सभी को पता होगा। आंसर हो जाएगा इसमें डी, चौगान की क्रीड़ा के दौरान अश्व से गिरने के पश्चात उसकी मृत्यु हो गई। चौगान या पोलो खेलते समय कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु घोड़े से गिरकर हुई थी। आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, सल्तनत के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने सर्वप्रथम अपनी राजधानी दिल्ली स्थानांतरित किया? तो दिल्ली को राजधानी बनाने वाला था इल्तुतमिश, और इससे पहले वाला जो शासक था कुतुबुद्दीन ऐबक, इसने लाहौर में शासन किया था, और जब इल्तुतमिश आया तो उसने अपनी राजधानी दिल्ली को बनाया। आंसर हो जाएगा सी। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी, तो याद रखिएगा दिल्ली राजधानी नहीं थी कुतुबुद्दीन ऐबक की, मैंने अभी बताया था कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी। आंसर हो जाएगा बी, ए लाहौर, बी नहीं। ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो ये ढाई दिन का जो झोपड़ा है वो मस्जिद है जो कि अजमेर में है।
और कोई संस्कृत विश्वविद्यालय के ऊपर ही बनाया गया है। और कुछ लोग कहते हैं कि ढाई दिन में तैयार हो गया था ये मस्जिद बन के, इसलिए इसको ढाई दिन का झोपड़ा कहा जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है, बल्कि यहाँ पर ढाई दिन का उर्स लगता था, उर्स का मेला लगता था, इसलिए ये इसे ढाई दिन का मेला लगने के चलते इसे ढाई दिन का झोपड़ा कहा जाता है। और ये मस्जिद है और इसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था। आंसर हो जाएगा ये। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का कौन सा शासन शासक लाख बख्श के नाम से, लाख बख्श के नाम से जाना जाता था? तो लाख बख्श इसका मतलब होता है लाखों का दान देने वाला, यानी युद्ध के बाद वह लाखों का दान देता था। तो लाख बख्श किसे कहा जाता था? तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, कुतुबुद्दीन ऐबक, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श भी कहा जाता था। कुछ विद्वान अन्य कारण भी बताते हैं लाख बख्श नाम पर। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने तो शुरुआत ही किया था कुतुब मीनार बनवाने का, इल्तुतमिश ने इसे पूरा ही किया है। और फिरोज शाह के समय चूंकि ये चार मंजिला था, ये चार मंजिला था कुतुब मीनार, तो चौथी मंजिल टूट गई थी फिरोज शाह के तुगलक के समय। तो फिरोज शाह तुगलक ने चौथी तो बनवाया ही, पांचवी भी बनवा दिया। इसीलिए आप ध्यान से देखेंगे तो कुतुब मीनार की ऊपरी दो मंजिलें यानी चौथी और पांचवी मंजिल कुछ अलग डिजाइन की आपको दिखाई देगी, यानी कि इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, इसमें गयासुद्दीन तुगलक का कोई भी योगदान नहीं है। आंसर हो गया सी। अगला प्रश्न है, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो गुलाम वंश का संस्थापक पूछा जाए तो सीधे सीधे हमारा आंसर हो जाएगा कुत्तू कुतुबुद्दीन ऐबक। अगर यही पूछता है गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो इशारा चला जाता है इल्तुतमिश की तरफ, लेकिन यहाँ पर आंसर हमारा डी ही होगा, डी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में सही नहीं है? याद रखिए, बलबन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है बताना है। तो विकल्प ए में लिखा है उसने नियामत ए खुदाई का सिद्धांत प्रतिपादन किया, ये तो सही है। इसने इक्तादारी व्यवस्था का प्रारंभ किया, तो ये तो गलत है। इक्तादारी की व्यवस्था की शुरुआत किया था इल्तुतमिश ने। इक्ता इल्तु नाम से पकड़, ई से इक्ता, ई से इल्तुतमिश ने शुरू किया था, इसलिए यही गलत है। बाकी सब तो सही है, क्योंकि तुर्कान ए चिहलगानी चालीस सरदारों के संगठन को समाप्त किया था ही, और बंगाल विद्रोह के का दमन भी किया था। तो इसका आंसर हमारा हो जाता है बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेखों में स्वयं को खलीफा का सहायक कहा? खलीफा का सहायक किसने कहा? तो हमारा आंसर हो जाता है ए, बलबन। बलबन ने अपने आप को खलीफा का सहायक कहा, अपने आप को ईश्वर की छाया कहा, यानी वो सल्तनत की गद्दी की प्रतिष्ठा, मान प्रतिष्ठा को बढ़ाना चाहता था। यही कारण था उसने सिजदा और पैबोस की नीति को लागू किया और नौरोज त्यौहार मनाना प्रारंभ किया। कई इसने ऐसे प्रयास किए थे जिससे कि सल्तनत की गद्दी की जो सत्ता की प्रतिष्ठा धूमिल हो गई थी उसे फिर से बनाया जा सके। निम्नलिखित में से किसने भारत में प्रसिद्ध फारसी त्यौहार, फारस में जो त्यौहार मनाया जाता था नौरोज नए वर्ष का त्यौहार था, उसे मनाना शुरू कर दिया दिल्ली में, तो वह शासक था ए बलबन। ये सब उसने दिल्ली सल्तनत की सत्ता की प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए, पुनर्स्थापित करने के लिए किया था बलबन ने। अगला प्रश्न है, रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? तो रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में हाथ था, आप विकल्प पढ़ लीजिए, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा सी, तुर्कों का। जो तुर्क अमीर थे वो एक महिला को शासिका के रूप में पसंद नहीं करते थे, उसका महिला होना भी उसकी असफलता का एक सबसे बड़ा कारण था। आंसर हो जाएगा सी। दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम क्या था? तो बलबन का पूरा नाम था गयासुद्दीन बलबन, यानी हमारा आंसर हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है, इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया? आप विकल्प पढ़ लीजिए, इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, मलिक जानी को। इल्तुतमिश का सूबेदार मलिक जानी। अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान के विषय में कहा जाता है कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई? रक्त और लौह की नीति का मतलब खून का बदला खून, यानी कि जो दुश्मन है, जो षड्यंत्र करने वाले लोग हैं, चाहे वो अपने ही रिश्तेदार हों या खून से संबंधित हो, उन्हें मौत के घाट उतार देना, ये नीति थी किसकी? बी, यानी कि बलबन की। रक्त और लौह की नीति चलाया था बलबन ने। दल चालीस का समा, को समाप्त इसने किया था। चंगेज खां का मूल नाम क्या था? विकल्प आपके सामने है और इसका सही जवाब है सी, तेमुचिन। आंसर हो जाएगा सी, तेमुचिन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका थी? तो ये प्रश्न सबको पता होगा, तो इसमें हमारा आंसर हो जाएगा डी, नूर जहां। आंसर हो जाएगा डी। इल्तुतमिश के बाद रुकनुद्दीन फिरोज और उसके बाद नूरजहां गद्दी पर बैठी थी।
किसके शासनकाल में मंगोल प्रथम बार सिंधु तट के तट पर देखे गए? यानी कि मंगोलों का प्रथम आक्रमण किसके समय हुआ, ये पूछना चाह चाह रहा है। तो ये इल्तुतमिश के समय हुआ, लेकिन ये आक्रमण हुआ नहीं। इल्तुतमिश ने समझदारी से काम लिया और जो मगमरनी था मंगोलों का दुश्मन, उसको अपने यहाँ शरण देने से मना कर दिया, इसलिए मंगोल वहीं से वापस लौट गए और इल्तुतमिश ने अपने नए स्थापित राज्य को यहीं पर बचा लिया। आंसर हो जाएगा बी। गुलामों का गुलाम, अभी मैंने बताया था आपको गुलामों का गुलाम किसे कहा जाता है, तो आंसर हो जाएगा आपका डी, इल्तुतमिश को, क्योंकि मोहम्मद गोरी का गुलाम था अला कुतुबुद्दीन ऐबक और कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था इल्तुतमिश, इसलिए ये गुलामों का गुलाम हो गया। चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण किया था। विकल्प ए बलबन के शासनकाल में, बी फिरोज तुगलक के शासनकाल में, सी इल्तुतमिश के काल में। अभी प्रश्न आया था, उसी प्रश्न को घुमा के पूछा जा रहा है, तो आंसर फिर से हो जाएगा सी, इल्तुतमिश के शासनकाल में, जिस जिसे इल्तुतमिश ने सफलतापूर्वक होशियारी से सलटा दिया। आंसर हो जाएगा सी। दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक कौन था? तो याद रखिए आपको कुतुबुद्दीन ऐबक को टिक नहीं करना है, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक दिल्ली के बारे में नहीं जानता था, ये दिल्ली नहीं आया था, ये लाहौर में था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने शासन किया लाहौर में। दिल्ली का पहला मुस्लिम शासक था इल्तुतमिश, इसलिए आपको इल्तुतमिश को टिक करना चाहिए। आंसर हो जाएगा बी। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।